नमस्कार दोस्तों, हमारे यूट्यूब चैनल Exam Learner में आपका स्वागत है। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम लोग UPPCS exam 2022 और lt grade exam के लिए जीएस टॉप 20 का पांचवा सीरीज देखेंगे। इसके पहले चार सीरीज अपलोड कर दिया गया है, तो जो लोग नहीं देखे हैं चैनल के प्लेलिस्ट में जाके आप वहां से सभी वीडियो को देख सकते हैं। तो वीडियो को आप लोग लाइक शेयर कर दीजिएगा। चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ में बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा, जिससे आने वाले अगले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको पहले मिलता रहे। और पीडीएफ इसका हमारे टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगा, नीचे डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम का लिंक भी दे दिया गया है, वहाँ से ज्वाइन करके आप पीडीएफ भी डाउनलोड कर सकते हैं। तो आइए शुरू करते हैं। दोस्तों यदि आप UPPSC exam 2023 की तैयारी अभी से करना चाहते हैं तो आपको Unacademy लर्निंग ऐप पे जो है आप तैयारी कर सकते हैं और आप एग्ज़ाम को आसानी से क्रैक कर सकते हैं। नीचे आप देख सकते हैं Unacademy के टॉप एजुकेटर्स के द्वारा पूरे सिलेबस को जो है कंप्लीट कराया जाएगा। कोर्स का ड्यूरेशन जो है एक साल का है, यानी कि बारह मंथ का है, और ये बैच आपका नौ फरवरी 2022 से शुरू हो रहा है। तो नीचे इसका डिटेल दे दिया गया है डिस्क्रिप्शन में, वहाँ से जाके आप चेक कर सकते हैं। और मीडियम इसका जो होगा हिंदी है, आप देख सकते हैं यहाँ पे। तो यदि आप UPPCS 2023 की तैयारी अभी से करना चाहते हैं तो आप इस बैच से जुड़ सकते हैं और अपनी तैयारी को आप कंप्लीट करके जो है एग्जाम को क्रैक कर सकते हैं। तो यदि आप Unacademy पे जो है subscription लेते हैं तो हमारा रेफरल कोड आप यूज कीजिएगा Examlearner, जिससे आपको टेन परसेंट का डिस्काउंट भी मिल जाएगा।
दोस्तों यदि आप UPPCS का एग्ज़ाम फर्स्ट अटैम्प्ट में जो है क्लियर करना चाहते हैं तो आज आपको पूरी प्रिपरेशन स्ट्रेटजी और गाइडेंस जो है एक्सपर्ट के द्वारा दी जाएगी। नीचे जो है डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक दे दिया गया, वहां से जाके आप रजिस्टर नाउ करके ज्वाइन हो सकते हैं। और ये आपको रात नौ बजे ये सेशन जो है आपको देखने को मिलेगा। तो जो भी आपका UPPSC या फिर UPSSSC exam से रिलेटेड जो भी डाउट होगा, सभी डाउट को आपको इस वीडियो में क्लियर किया जाएगा। तो आप इसे ज्वाइन कर सकते हैं और अब जो है अपना डाउट क्लियर कर सकते हैं।
तो दोस्तों आज का जो पहला प्रश्न है, ऋग्वेद में किस देवता की स्तुति संग्रहित नहीं है? चार विकल्प दिया गया, इसमें आपको बताना है कि कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा। तो ये विकल्प पशुपति सही होगा। यहाँ पे ऋग्वेद में अग्नि, इंद्र, वरुण और मित्र, इन सभी देवताओं की जो है स्तुतियाँ संग्रहित हैं। और ऋग्वेद में इंद्र को बादल का देवता माना गया है, अग्नि का स्थान इसमें दूसरा है। और वे लोग मानते थे कि अग्नि में डाले जाने वाली जो है आहुतियाँ धुआं बनकर आकाश में जाकर अंततः देवताओं को मिल जाती हैं। पशुपति को हड़प्पा काल का मुख्य देवता माना गया है। तो यहाँ पे जो है आपका ये ऑप्शन सही हो जाएगा। दूसरा प्रश्न है, बुद्ध की जीवनी की रचना बौद्ध साहित्य में विशेष स्थान रखती है। निम्नलिखित में से कौन सी एक बुद्ध की पूर्ण जीवनी है?
तो है ललित विस्तार। ये ऑप्शन सही हो जाएगा। ललित विस्तार एक महान बौद्ध सूत्र है जिसमें गौतम बुद्ध की पूर्ण जीवनी है। मिलिंद पन्हों का संबंध बौद्ध भिक्षु नागसेन तथा इंडो ग्रीक राजा मिनांडर के मध्य संवाद से है। और सारिपुत्र प्रकरण ये गौतम बुद्ध के एक प्रमुख शिष्य सारिपुत्र के विषय में है। और अवदान शतक जो है ये बौद्ध धर्म से संबंधित एक सौ चरित्र संबंधी कहानियों का संकलन है। तो इसमें ए ऑप्शन सही हुआ, ललित विस्तार। तीसरा प्रश्न है, उरैयूर प्रसिद्ध है। तो ये प्रसिद्ध है प्राचीन काल में सूती कपड़ा के व्यापार के लिए। बी ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाएगा। और चौथा प्रश्न है, मौर्य की जल संसाधन व्यवस्था की जानकारी का स्रोत है। तो इसका स्रोत है रुद्रदामन का गिरनार अभिलेख। सी ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाएगा। रुद्रदामन के जूनागढ़ अभिलेख में चंद्रगुप्त मौर्य एवं अशोक दोनों के नामों का उल्लेख मिलता है। इस अभिलेख से पता चलता है कि चंद्रगुप्त मौर्य ने सौराष्ट्र प्रांत में सुदर्शन झील का निर्माण कराया था, जबकि अशोक ने इसका पुनर्निर्माण कराया था। तो यहाँ पे सी ऑप्शन सही हो जाएगा। पांचवा प्रश्न है, चेदि राजवंश वर्तमान के किस प्रदेश से संबंधित है? तो ये संबंधित है उड़ीसा से। बी ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाएगा। मौर्य साम्राज्य के अवशेषों पर जिन राज्यों का उदय हुआ उनमें कलिंग का चेदि वंश भी है। और जिस समय दक्कन में सातवाहन शक्ति का उदय हो रहा था उसी समय कलिंग उड़ीसा में चेदि राजवंश का उदय हुआ था। तो यहाँ बी ऑप्शन सही हो जाएगा। छठवां प्रश्न दिया गया कि अंकोर वाट के प्रसिद्ध हिंदू मंदिर का निर्माण किसने करवाया था? तो ये करवाया गया था सूर्यवर्मन द्वितीय के द्वारा। सी विकल्प यहाँ पे सही हो जाएगा। अंकोर वाट विश्व का सबसे बड़ा हिंदू मंदिर परिषद तथा विश्व का सबसे बड़ा ये धार्मिक स्मारक है। यह कंबोडिया में सिमरिप के अंकोर वाट में स्थित है, जिसका पुराना नाम यशोधरपुर था। इसका निर्माण सम्राट सूर्यवर्मन द्वितीय द्वारा हुआ था और यह एक विष्णु मंदिर है। सातवां प्रश्न है, सूची वन को सूची टू के साथ मिलान करना है और कोड के माध्यम से बताना है कि कौन सा ऑप्शन यहाँ सही हो जाएगा। तो पहले दिया गया है लेखक और दूसरी तरफ उनकी रचनाएं दी गई हैं। तो बाणभट्ट की रचना है हर्षचरित, तो ये का हो जाएगा यहाँ पे तीसरा। बिड़ बिलहड़ की रचना है विक्रमांक देवचरित, तो यहाँ पे बी का हो जाएगा चौथा। और अतुल का जो रचना है वह है मूसिक वंश, सी का हो जाएगा दूसरा। और संध्याकर नंदी का रचना है रामचरित, तो डी का हो जाएगा पहला। यानी कि तीन चार दो एक जिस ऑप्शन में होगा वह सही होगा। तो आप देख सकते हैं तीन चार दो एक सी विकल्प में है, तो यह सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, भक्ति आंदोलन के किस संत ने अपने उपदेश संस्कृत के स्थान पर हिंदी में दिए?
तो ये दिया गया है रामानंद के द्वारा। ये ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाएगा। स्वामी रामानंद को मध्यकालीन भक्ति आंदोलन का महान संत माना जाता है। वे पहले ऐसे आचार्य हुए जिन्होंने उत्तर भारत में भक्ति का प्रचार किया और इनके बारे में प्रचलित कहावत है कि द्रविड़ भक्ति उपजौ लायो रामानंद। उत्तर भारत में जो है भक्ति का प्रचार करने का श्रेय स्वामी रामानंद को ही जाता है। इन्होंने अपने अधिकतर उपदेश हिंदी में दिए और रामानंद जी ने जो है बैरागी संप्रदाय की स्थापना भी की थी। तो यहाँ पे ये ऑप्शन सही हुआ रामानंद। दसवां प्रश्न है, किस शासक ने 300 संस्कृत पुस्तकों का फारसी भाषा में अनुवाद करवाया है? तो है फिरोज तुगलक। बी ऑप्शन सही हुआ। फिरोज शाह तुगलक ने नगरकोट के अभियान के दौरान ज्वालामुखी मंदिर से सुरक्षित रखी विभिन्न विषयों पर 300 संस्कृत पुस्तकों को प्राप्त किया और राजकवि आजुद्दीन खालिद खानी द्वारा दलाइले फिरोज शाही के नाम से फारसी पद्य में अनुवाद कराया था। ग्यारहवां प्रश्न है, विजयनगर काल में वराह क्या था? तो वराह इसमें था स्वर्ण सिक्का। ये ऑप्शन सही हो जाएगा। विजयनगर साम्राज्य का सर्वाधिक प्रसिद्ध स्वर्ण सिक्का वराह था, जिसका विदेशी यात्रियों ने हूण, परदौस या पगोडा के रूप में उल्लेख किया है। सोने के छोटे सिक्कों को प्रताप और फड़म कहा जाता था और चांदी के सिक्के तार कहलाते थे। बारहवां प्रश्न है, फतवा ए आलमगीरी की रचना निम्न में से किसके शासनकाल में हुई है? तो औरंगजेब के शासनकाल में। बी ऑप्शन सही हो जाएगा। फतवा ए आलमगीरी नामक पुस्तक में इस्लामिक कानून और प्रशासनिक नियमों का उल्लेख है। इसका संकलन औरंगजेब के समय में शेख निजाम ने कराया था और इसे मुस्लिम विधि का सबसे बड़ा संकलन माना जाता है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित रचनाओं और उनके लेखक के संबंध में सही सुमेलित नहीं है कौन सा? तो यहाँ पे डी ऑप्शन जो दिया गया तबकात ए अकबरी अबुल फजल, ये गलत है आपका। तबकात ए अकबरी के लेखक हैं निजामुद्दीन अहमद। निजामुद्दीन अहमद इसके लेखक हैं। बाकी सभी सही है। किरान उस सादेन के लेखक हैं अमीर खुसरो, फुतुहात ए फिरोज शाही जियाउद्दीन बर्नी का है और मुंतखब उल तवारीख ये अब्दुल कादिर बदायूनी का है। तो डी ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, टीपू सुल्तान से संबंधित निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए, फिर कूट से सही विकल्प का चयन कीजिए। पहला दिया गया श्रीरंगपट्टनम में उसने एक स्वतंत्रता का वृक्ष लगवाया। दूसरा दिया गया कि मराठा आक्रमण से क्षतिग्रस्त हुए श्रृंगेरी के मंदिर और शारदा देवी की मूर्ति की पुनर्स्थापना के लिए धन दिया। तीसरा है अपनी सेना को आधुनिक ढंग से प्रशिक्षित करने हेतु उसने अंग्रेज अधिकारियों की नियुक्ति की। तो कौन सा ऑप्शन इसमें सही हो जाएगा? तो यहाँ पे देखा जाए तो पहला और दूसरा सही है, तीसरा गलत है, तो ये ऑप्शन यहाँ सही हो जाएगा।
और कथन तीसरा इसलिए गलत है क्योंकि जो है टीपू ने अपनी सेना को आधुनिक ढंग से प्रशिक्षित करने हेतु फ्रांसीसी अधिकारियों की नियुक्ति की थी। यहाँ पे अंग्रेज दिया गया है, इसलिए आपका गलत हो जाएगा यहाँ पे। बाकी पहला और दूसरा सही है। पांचवा सॉरी पंद्रहवां प्रश्न है, वह कौन सा जाट नेता था जो पानीपत के तीसरे युद्ध में मराठा सेनापति सदाशिवराव भाऊ को सहयोग देने के लिए सेना लेकर आ गया था, लेकिन मराठों ने उनसे सहायता नहीं ली? तो वह था सूरजमल। डी ऑप्शन सही हो जाएगा। सूरजमल सत्रह सौ छप्पन ईस्वी में जाट राज्य का उत्तराधिकारी बना और इसे जाटों का अफलातून भी कहते हैं। पानीपत के तीसरे युद्ध में जाट सूरजमल अपनी सेना सहित मराठों को सहयोग देने के लिए आ गए थे, लेकिन मराठों ने उनसे सहयोग नहीं लिया। सूरजमल की मृत्यु के बाद जाट राज का पतन प्रारंभ हो गया था। आपको पता होगा पानीपत का तीसरा युद्ध हुआ था सत्रह सौ इकसठ में और अहमद शाह अब्दाली और मराठों के बीच, जिसमें मराठों की पराजय हुई थी। अगला प्रश्न है, उत्तर प्रदेश के फतेहपुर जनपद में अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह का नेतृत्व किस नेता ने किया? तो किया गया था अजीमुल्लाह के द्वारा। सी ऑप्शन सही हो जाएगा। फतेहपुर जनपद यह उत्तर प्रदेश के प्रयागराज और कानपुर के मध्य स्थित है और अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह से यह क्षेत्र भी अछूता नहीं था। यहाँ विद्रोह का नेतृत्व अजीमुल्लाह ने किया था। ठाकुर जोधा सिंह अत्या भी यहाँ के जो है विद्रोही नेता थे। फतेहपुर में विद्रोह का दमन जनरल रेनर्ड ने किया था और लियाकत अली जो है वह इलाहाबाद में विद्रोही नेता थे। वहीं अमर सिंह और कुंवर सिंह ने जगदीशपुर भी बिहार में जो है विद्रोह का नेतृत्व किया था और खान बहादुर खान ने बरेली में विद्रोह का नेतृत्व किए थे। तो यहाँ पे सी ऑप्शन सही होगा, अजीमुल्लाह। सत्रहवां प्रश्न है, भारत में प्रथम कारखाना अधिनियम कब लाया गया? तो ये लाया गया था अठारह सौ इक्यासी में। बी विकल्प यहाँ पे सही हो जाएगा। भारत में प्रथम कारखाना अधिनियम वह लॉर्ड रिपन लॉर्ड रिपन द्वारा वर्ष अठारह सौ इक्यासी में लाया गया। इसके अंतर्गत सात वर्ष से कम आयु के बच्चों के कार्य करने पर प्रतिबंध लगाया गया एवं महीने में चार दिन के अवकाश का भी प्रावधान किया गया था। और दूसरा कारखाना अधिनियम अठारह सौ इक्यानवे में और तीसरा कारखाना अधिनियम उन्नीस सौ ग्यारह में और चौथा कारखाना अधिनियम उन्नीस सौ बाईस में लाया गया। पांचवा कारखाना अधिनियम उन्नीस सौ चौंतीस उन्नीस सौ चौंतीस में और छठा कारखाना अधिनियम उन्नीस सौ चौवालीस में लॉर्ड वेवल के समय आया था। कारखाना अधिनियम के माध्यम से बच्चों व श्रमिकों के हितों के लिए प्रावधान किए गए थे। तो इसमें पूछा गया पहला अठारह सौ इक्यासी से ही हो जाएगा बी ऑप्शन। अगला प्रश्न है, निम्न सत्याग्रह को पहले से बाद के क्रम में लगाएँ।
तो यहाँ पे पहला दिया गया है वरसाद सत्याग्रह, दूसरा है बारदोली सत्याग्रह, तीसरा है चंपारण सत्याग्रह, चौथा है खेड़ा सत्याग्रह। तो कूट से बताना है कि कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा। तो सबसे पहले यदि बात करें तो चंपारण सत्याग्रह जो कि 1917 में हुआ था, उसके बाद हुआ था खेड़ा सत्याग्रह और ये 1918 में हुआ था। खेड़ा सत्याग्रह के बाद हुआ था वरसाद सत्याग्रह, ये 1923 और 24 में हुआ। बारदोली सत्याग्रह सबसे लास्ट में हो जाएगा, यहाँ पे 1928 में हुआ था। तो यहाँ पे यदि क्रम से देखा जाए तो बी ऑप्शन सही हो जाएगा, तीन, चार, एक और दो। अगला प्रश्न अब है, इनमें से कौन सा किसान आंदोलन उत्तर प्रदेश में हुआ था? तो वह ए का आंदोलन काफ़ी प्रसिद्ध है, यहाँ से प्रश्न हमेशा बनते हैं, याद रखिएगा। ए ऑप्शन सही हो जाएगा। ए का आंदोलन वर्ष 1921 और 22 में अवध के किसानों द्वारा चलाया गया था। यह आंदोलन उत्तर प्रदेश के हरदोई, सुल्तानपुर, बाराबंकी, सीतापुर और बहराइच क्षेत्रों में केंद्रित था। इस आंदोलन का नेतृत्व मदारी पासी के द्वारा किया गया था। तो पूछा भी जाता है कि नेतृत्व किसके द्वारा किया गया था एक आंदोलन का, तो मदारी पासी के द्वारा इसका नेतृत्व किया गया था। सन भी याद रखिएगा उन्नीस सौ इक्कीस, उन्नीस सौ इक्कीस और बाईस। और अगला प्रश्न अब है, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला दिया गया बंगाल का प्रथम स्वतंत्र शासक मुर्शिद कुली था। दूसरा है दस्तक कर मुक्त व्यापार करने का परमिट था जिसका उपयोग अंग्रेजों ने फर्रुखसियर की अनुमति से बंगाल व उसके आसपास के इलाकों में किया। तीसरा है कालकोठरी त्रासदी जिसका वर्णन अंग्रेज इतिहासकारों ने किया है, वह सिराजुद्दौला के शासनकाल में हुई थी। और चौथा है प्लासी का युद्ध वर्ष सत्रह सौ सत्तावन में बंगाल के नवाब सिराजुद्दौला और अंग्रेजों के मध्य हुआ। तो निम्नलिखित कथनों में से सही कथन की पहचान कीजिए और कूट से सही उत्तर का चयन कीजिए। तो यहाँ पे यदि देखा जाए तो पहला जो दिया गया बंगाल का प्रथम स्वतंत्र शासक मुर्शिद कुली खां था, बिल्कुल सही है। दूसरा है दस्तक कर मुक्त व्यापार करने का परमिट था जिसका उपयोग अंग्रेजों ने फर्रुखसियर की अनुमति से बंगाल व उसके आसपास के इलाकों में किया, ये भी सही है। और काल कोठरी त्रासदी जिसका वर्णन अंग्रेज इतिहासकारों ने किया है वह सिराजुद्दौला के शासनकाल में ही हुई थी, ये भी सही है। और चौथा है प्लासी का युद्ध सत्रह सौ सत्तावन में बंगाल के नवाब सिराजुद्दौला और अंग्रेजों के मध्य हुआ था, ये भी सही है। तो आपका सभी कथन सही है, तो यहाँ सी ऑप्शन सही हो जाएगा, उपयुक्त सभी। तो दोस्तों ये था आपका आज का टॉप ट्वेंटी क्वेश्चंस जीएस के। तो यदि वीडियो अच्छा लगा हो लाइक शेयर कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ में बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा जिससे आने वाले अगले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको पहले मिलता रहे। पीडीएफ आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगा, नीचे डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम का लिंक दे दिया गया है, या फिर आप टेलीग्राम पर जाके Exam Learner लिख करके सर्च कर लीजिएगा, E X A M L E A R N E R, और वहाँ से ज्वाइन करके पीडीएफ आप डाउनलोड कर सकते हैं। तो वीडियो को पूरा देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।